नमस्कार आप देख रहे हैं प्रसंद नियुक्त की बड़ी ख़वार सीधी जिले में जहां कुरोना संक्रमर्थमने का नाम नहीं ले रहा है लेकिन प्रसासंग किला परवाई बढ़ती ही नजर आ रही है आपको बता दे जिले में कुल चार कंटेन्मेंट जोन कुशित हैं जिन में से सीधी नगरपालिका छेत्रे में दो कंटेन्मेंट जोन है आज इंतिली से आयए हुए सीधी प्रसासंदौरा कंटेन्मेंट जोन में घुषित किया गया है आईए देखें प्रिस्थित रेपोर्ट जो परोना मरी यह वो कहां पर वितना है उसा घर कहां पर है पीछे साइड पांच घर शोड़के अच्छा इसमें जो अभी बंद किया गया है यह वाला पूरा रास्ता तो इसमें कितने लोग प्रभावित होंगे है कि अहां प्रभावित हैं हम लोगे प्रभावित हो रहा है हम मारी जी अशमें और प्रेजा पती हैं कोई यह जानकारी यह उनलोगों से कोई संपर्ग नहीं हैं अपना और जो अपना इस शेवा बस्ती है आयोद्या बस्ती यह बाला रास्ता भी बन लेकिया ने ने सब कुला हुआ है अच्छा वह बाला रास्ता कुला हुआ है बीच का एरिया बंगिया जे आप पास के रिजुग हर है इस पचीद गर शेलें सब्सक्राइब करेंगे कि जो अभी कंटेन्मेंट एरिया उची एवेली से हम बात कर रहे हैं ग्राउंड रिपोर्ट और हम स्थानी निवासियों से बात करेंगे कि जो अभी इन कंटेन्मेंट कि इसके बारे में चर्चा करते हैं स्री केचे टिवारी संब्सक्राइब करता पढ़रा संगर्ष्मिटी क्योंकि अपना एरिया और जो प्रशासन की बवस्था की गई है उसके संबन्द में आप मताइगे अभी मैं तो नर्सा वहां से मैं मैं जानकारी हुई तो अभी देखा कि रस्ता सील है लिकिन इसके बगल से रस्ता हमारे पढ़रा जाती है तो आगे पढ़रा कम्लाकाली की पातगा रहा है सिनोगर कालनी है अब दिक्कत यह है कि अपने कु पुलिस बाले यह कुछ चिन्हीत अस्वान बनाया जाए जिससे लोहों को पता रहे कि कंटेंडमेंट जोन और अभी तक तो ऐसा कुछ समय में नहीं आ रहा है कौन कहां से आ रहा है कौन चेत्र क्या बनाएगी यही है कि पुस्वासन को उसहां पे कुछ ऐसा चिन्हीया व जो पेसे सिक्षक हैं और यहां पे एक बड़ा कालेज है अपना गड़े सिस्मृती कमला कालेज यहां पे सिक्षक हैं सपेश जी जो अपना एरिया अभी आज ही कंटेंडमेंट एरिया बना है तो इसके बारे में क्या आपके विचार है दुपहर में जानकारी हमकों भी मिली है कि अपने सीधी हुची अमेली के पास कोई विक्ति करोना पाश्टीव रिपोर्ट आई है और लोगों ने बताया कि प्रसातन पुरी तरह से मुष्टेद रहा है उस एरिया को सिल किया गया है जो नया सर्कुलर आया है उसके हिसाब प्रसातन ने किया है मेरे ख्याल से अच्छी विवस्ता थी तरह सभी लोग थे आप उसमें दिक्कत यह है कि इस इलिया को सिल किया गया वोड़की पुलिस की विवस्ता मिल्कुली नहीं है छोड़ी सी इसकी कमी मेरे समझ में आती है पुलिस प्रसातने से जो बाहर के अच्छा हो जाए आने जाने वाले लोग उस जाली को टेस कर सकते हैं अंदर वाले लोगों से बातचीत कर सकते हैं तो पुड़ा सा क्या है कि हमारा प्रणा डाले डारेक वहां से रिलेटेड है वो रोड सीधे पढ़ रहा आती है उसका इफेक्ट यहां ही हो सकता है इसको अब क्योंकि जो आपका यह महला है पढ़रा कमला कालेज अरिया का पूरा महला है इसे यह एरिया कंटेंटमेंट जो उन से बिलकर शटा हुआ है तो काफी आवाजा ही हो रही है और जैसा आपने बताया अभी इतने रास्ते खुले हुए हैं चारों तरफ के तो उसमें आस पास के जो दुकानदार हैं और निवाथी हैं उन पर क्या इफेक्ट होगा इसके बारे में अब इफेक्ट को दिखे यह भी पुलिस हो जाती है वहाँ बेवसा बन जाएगी वहां से जो इरिया शील्ड की गई है तो उसे लोग रिलेटेंट ना हुपाएं किसी तरह का पै इसके बारे में यागरे करूँगा प्रसासों से एक तूप पुलिस वहाँ जरूर रखे चार चार दिन ताकि लोग वहां से उस जोन से इनवाल बनना हो सकते हैं चलिए अस्थानी इस तर पर जो अपने दुकानदार हैं उनसे भी थोड़ी सी राय लेते हैं सतीस कुमार सोनी जी है इनकी यहाँ पर एक जनरल स्टोर की दुकान है और इनके एरिया में ही कंटेंडमेंट जोन गोसित हुआ है और हो सकता है और नहीं भी हो सकता कि व्यक्ति जो प्रोना पाजिटिव है इस महले में आया हो तो उसके बारे में जानका ही लेते हैं दुकान दरों से फतीस जी आपकी क्या रहा है इस बारे में इस बारे में है यहाँ पर पर पाज़िव कर दिया गया है तो नहीं नहीं पता चल रहा है बुरवाति और नहीं कि आपने दुकान में कुछ ऐसी बेवस्ता बना रखती है जो बाकी दुकान दरों के लिए एक मिसाल कायम हो आपके पास सेने टाइजर वगेरा की क्या बेवस्ता है दिखानी जो जो ढाइजर रखा है बुए it कि अ कम अ है अ सब्सक्राइब है और ननी दोड़ी दोड़ी बना से खामाल है कि आपके लिए ओग्यों